तो पहला सवाल क्या है देखो हमारे इस वीडियो में, ग्यारह नंबर क्वेश्चन ऑल ओवर। ये कह रहा है कि भाग के एक प्रश्न में भाजक भागफल का दस गुणा है तथा शेषफल का पांच गुणा है। यदि शेषफल छियालीस है तो भाज्य क्या होगा, ये आपको ज्ञात करना है। देखो यहाँ पर हमें पता है कि ये भाज्य होता है, ठीक है, यहाँ पर हमें नीचे शेषफल मिलेगा, यहाँ पर भागफल और यहाँ पे भाजक। सवाल कह रहा है कि अगर शेषफल छियालीस है, ये लो शेषफल मैंने लिख दिया छियालीस, तो सवाल कह रहा है कि शेषफल का पांच गुणा है कौन, भाजक। जो भाजक है वो शेषफल का कितना गुणा है, पांच गुणा है। तो शेषफल कितना है मेरा, देखो छियालीस है, तो इस छियालीस का मैं पांच गुणा कर दूंगा तो मुझे भाजक मिल जाएगा। तो फोर्टी सिक्स इंटू फाइव करते हैं, कितना मिल जाएगा मुझे, ये मिल जाएगा दो सौ तीस, यानी भाजक कितना आ गया, टू थर्टी आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल कह रहा है कि भाजक भागफल का दस गुणा है, मतलब ये जो दो सौ तीस है वो यहाँ पर जो भी संख्या है उसका दस गुणा है, तो इसका मतलब इसमें दस का भाग लगा लो तो यहाँ पर भागफल मिल जाएगा। देख लो तेईस का दस गुणा दो सौ तीस हो गया। आई बात समझ में, मतलब जो जो इन्फॉर्मेशन थी उसकी हेल्प से हमने सब कुछ निकाल लिया, भाजक भी निकाल लिया, भागफल भी निकाल दिया और शेषफल भी निकाल दिया। अब आपको भाज्य पूछा है तो भाज्य निकालना तो बहुत ईजी है। कैसे निकालते हैं, भाजक इंटू भागफल, भाजक इंटू भागफल और प्लस कर लो शेषफल, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, टू थर्टी इंटू ट्वेंटी थ्री और प्लस का क्या हो जाएगा फोर्टी सिक्स। तो twenty three into twenty three कितना हो गया, फाइव टू नाइन, पीछे ये जीरो है तो जीरो लग गया और प्लस इसमें फोर्टी सिक्स कर लेंगे। अब इनको ऐड करना है तो यहाँ पर आ जाएगा छः, नौ और चार तेरह, यहाँ पर आ जाएगा एक, ये हो गया तीन और ये हो गया पाँच, यानी हमारा आंसर क्या हो गया तिरपन छत्तीस। इस सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा, तिरपन छत्तीस। क्लियर? तो I hope अच्छी तरीके से सवाल समझ में आ चुका है। तो हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है डिजिटल तैयारी यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है चेतन पारिक, आर एस अग्रवाल की हिंदी वाली बुक हम सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, हमारा टॉपिक जो है वो चल रहा है नंबर सिस्टम, पार्ट बी हम कर रहे हैं। पार्ट ए हमने पहले कर लिया था, फिर पिछले पार्ट से यानी पार्ट नंबर तेरह से हमने पार्ट बी के कुछ सवाल स्टार्ट कर दिए थे। अब जो जो सवाल बच गए हैं इस पूरे चैप्टर के वो हम इस पार्ट के अंदर खत्म करेंगे, यानी पार्ट नंबर चौदह के अंदर खत्म करेंगे और ये हमारा लास्ट पार्ट रहने वाला है, उसके बाद ये चैप्टर पूरी तरीके से खत्म। ठीक है, तो शुरू करेंगे अगले सवालों को। एक सवाल जैसे ये वाला तो हमने कर ही लिया था, ठीक है, अब अगला सवाल क्या है देख लेते हैं इस वीडियो में। वन बाय वन आप साथ साथ में ट्राई जरूर करते रहे एक एक सवाल को, आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। ठीक है, ये कह रहा है कि चार प्राकृत संख्याओं में से तीन को क्रमागत लेकर जोड़ने पर योगफल क्रमशः ये प्राप्त होते हैं, तो फिर ये संख्याएं क्या है ये आपको ज्ञात करना है। ऐसा सवाल हमने पार्ट ए के अंदर किया था। मान लो चार संख्याएं ए, बी और सी और एक डी है। ये कह रहा है कि तीन तीन को पकड़ो, यानी ए, बी और सी को पकड़ो, योगफल 180 आएगा। अगर आप बी, सी और डी को पकड़ते हो तो योगफल 197 आएगा। अगर सी, डी और ए को पकड़ते हो तो योगफल आपका 208 आएगा। और अगर आप डी, ए और बी को पकड़ते हो तो योगफल आपका 222 आएगा।
यानी एट अ टाइम तीन क्रमागत संख्याओं को जब आप लेते हो तो योगफल आपको ये मिल रहा है। अगर मैं इन सबको जोड़ देता हूँ, अगर इन सबको जोड़ देता हूँ तो देखो ए ए और ए तीन बार आ रहा है, बी बी और बी तीन बार आ रहा है, सी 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 तीन बार, डी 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 तीन बार, यानी सब चीजें तीन बार है। तो इसको ऐसा लिख दूँ A plus B plus C plus D और ब्रैकेट के बाहर मैंने लिख दिया तीन, ठीक है। और बाकी इन सबको भी जोड़ लेते हैं, तो आठ और दो दस हो गए, दस और सात कितने हो गए सत्रह, यहाँ पर आ गया एक, नौ और नौ अठारह और दो कितने हो गए बीस, आगे चला जाएगा दो, दो और दो चार, चार और चार कितने हो गए आठ, यानी ये कितना मिल गया आठ सौ सात। ये तीन जब इस तरफ बट्टा में आ जाएगा तो आप देखोगे A plus B plus C plus D जो है आठ सौ सात बट्टा तीन हो जाएगा। इसमें भाग लगाओ, ये दो बार में चला गया, दो आगे भेज दो छह बार में चला गया, दो बार आगे चलो भेज दो तो नौ बार में चला गया। यहाँ से आप देखोगे आपको A plus B plus C plus D की वैल्यू भी मिल गई। अब आपको वन बाई वन सबकी वैल्यू चाहिए, A B C D individual value सबके चाहिए, तो हम वन बाई वन निकाल सकते हैं। अगर मैं इस पूरे में से ये ए बी सी घटा लूंगा, यानी 180 घटा लूंगा तो मुझे डी मिल जाएगा। भाई इस पूरे में से ए बी सी घटा लूंगा तो डी मिल जाएगा। तो इसमें से आप 180 माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, 89 मिल जाएगा। तो यानी यहाँ से आपको डी का मान कितना मिल गया, 89 मिल गया। सिमिलरली जब आप ये माइनस करोगे इसमें से तो आपको ये मिल जाएगा, 197 माइनस कर दोगे 72 मिल जाएगा, ये लिख लो 72। और बी और सी निकालना है तो ये माइनस करो इसमें से तो आपको बी मिल जाएगा, देखो कितना मिलेगा 61। <clears throat> और उसके बाद ये माइनस कर लो इसमें से कितना मिल जाएगा आपको, यहाँ पे मिल जाएगा सेवन फोर सेवन और ये फोर यानी फोर्टी सेवन एक तरीके से। आई बात समझ में? तो ये है हमारा ए बी सी डी, चारों संख्याएं पूछी थी, चारों संख्याएं हमने निकाल दी। तो I hope अच्छे तरीके से सवाल समझ में आ गया आपको ये वाला भी। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और नंबर सिस्टम का एक और सवाल देखो, अच्छा सा सवाल है। ये कह रहा है कि एक तीन अंकों की संख्या है टू ए थ्री को 326 में जोड़ने पर तीन अंकों की संख्या पाँच छः और सॉरी फाइव बी और नाइन बनती है, जो कि नौ से पूर्णतया विभक्त है, तो फिर इसका मान क्या होगा ये आपको ज्ञात करना। सवाल कह रहा है कि जो जोड़ने पर आपको संख्या मिली, ये जो फाइव बी नाइन मिला, ये जो संख्या मिली वो नौ से पूरी तरीके से विभक्त है। तो अगर ये संख्या नौ से पूरी तरीके से विभक्त है, इसका मतलब इसके अंकों का योग जो है वो भी नौ से विभक्त होना चाहिए। तो अंकों का योग करते हैं, नौ और पाँच कितने हो गए चौदह, चौदह और बी कितने हो गए फोर्टीन प्लस बी। अब बी की वैल्यू आप क्या रखो ताकि एक ऐसी वैल्यू मिले जो नौ से डिविजिबल हो जाए। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर बी की जगह चार रख लो, क्योंकि जब मैं बी की जगह चार रखूंगा तो चौदह और चार अठारह हो जाएंगे, अठारह में नौ का भाग बिल्कुल पूरा पूरा जा रहा है, इसका मतलब बी का मान चार सही है। इसके अलावा बी की कोई और वैल्यू पॉसिबल नहीं है। अगर आप माइनस में रखोगे तो पॉसिबल जरूर हो सकता है, लेकिन माइनस में तो आप रख नहीं सकते, बी बीच वाला कोई डिजिट माइनस में मिल सकता है क्या? और ना ही आप नौ से बड़ी कोई संख्या रख सकते हो, मतलब डबल डिजिट वैल्यू कोई भी नहीं रख सकते। समझ में आ गया? इसका मतलब केवल चार ही पॉसिबल है बी की वैल्यू। तो अगर चार पॉसिबल है तो टू ए थ्री के अंदर आपने थ्री टू सिक्स को ऐड किया और आपको फिर फाइनली मिला क्या, five B nine. Five B की जगह अब मैं चार लिख रहा हूँ और नाइन।
अब तीन और छः नौ हो गया बिल्कुल। ए और दो को जोड़ने पर चार हुआ, इसका मतलब ए कितना होगा? दो होगा, क्योंकि दो रखोगे तभी तो दो और दो ये चार हो पाएगा, बाकी दो और तीन पाँच हो गया। यानी ए का मान क्या है? तो ए का मान भी आ गया हमारे पास, कितना आया? दो। तो हमने ए भी निकाल लिया, बी भी निकाल लिया, अब ये वैल्यू यहाँ पर रख लो। तो फाइव इंटू ए की जगह रख लो दो और माइनस टू इंटू बी की जगह रख लो चार, इसको सॉल्व करना है। तो पाँच इंटू दो दस और चार इंटू दो आठ, दस में से आठ चला जाएगा, कितना आ जाएगा? दो आ जाएगा, यानी हमारा आंसर क्या होगा? टू। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है रिमाइंडर थ्योरम पर बेस्ड। अगर अब आपको रिमाइंडर थ्योरम का बेसिक जानना है तो आप शुरुआत से जरूर देखें एक एक वीडियो को। पार्ट ए के जो बीच वाले जो कुछ पार्ट्स है ना, वहां पे मैंने रिमाइंडर थ्योरम की शुरुआत की थी, तो पूरा बेसिक बताया, उसके बाद हमने सवालों को लिया। तो बस ये उसी पर आधारित सवाल, अगर आपने वो देखा है तो अब तक आपने इसको कर भी लिया होगा। यहाँ पर थ्री टू फाइव सेवन की पावर सिक्स एट थ्री है, इसके अंदर आपको थ्री टू फाइव सिक्स का डिवाइड लगाना है। जब भी पावर में कोई बड़ी संख्या आ जाए और आप डिवाइड लगा रहे हो तो एक बार के लिए पावर को भूल जाओ, आप सिर्फ अंदर वाली संख्या में इसका भाग लगाओ और कोशिश करो शेषफल छोटे से छोटा बने। तो जब आप इसके अंदर इसका भाग लगाओगे आप देखोगे शेषफल एक बच रहा है, तो एक शेषफल बच रहा है, अब उसकी पावर में ही लगा लो सिक्स एटी थ्री, और एक की पावर सिक्स एटी थ्री कितना होता है? एक ही तो होता है। इसका मतलब हमारा आंसर क्या होगा? इसमें एक ही होगा। शेषफल कितना होगा? एक ही होगा। ठीक है, इजी सवाल था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये सवाल देखो पंद्रह नंबर सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है। ऐसे सवाल भी हमने पार्ट ए के अंदर खूब सारे किए हैं, पूरा बेसिक से वहां पर मैंने अच्छी तरीके से आपको समझा रखा है। आप कोशिश करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट निकलने की, ताकि कम कम टाइम लेंथ के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को इस वीडियो के अंदर कर सके। ठीक है, बेसिक जरूर आपको जानना है ना, तो शुरुआत से जरूर आप देखते देखते आओगे तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। कोशिश यहाँ पर भी करेंगे कि आराम से इसको समझे। ये सवाल कह रहा है कि चौरासी हजार एक सौ उनसठ के समीपतम वह कौन सी संख्या है जो 96 से पूर्णतया विभक्त है। मैं एक बार के लिए क्या कर रहा हूँ, देखो 96 नहीं सॉरी 97, तो मैं 97 का भाग लगा रहा हूँ। किसमें लगा रहा हूँ? 84159 के अंदर भाग लगा रहा हूँ और देख रहा हूँ कि भागफल क्या मिलता है, शेषफल क्या मिलता है। एक बार देखते हैं क्या होता है। तो जब मैंने भाग लगाया एक बार में तो जा नहीं रहा है, तो बड़ी संख्या से भाग लगाना पड़ेगा। यहाँ पे लगभग लगभग मैं देखूँ तो आठ बार में पॉसिबल है, देखते हैं। सातों आठ छप्पन यहाँ पे हो गया पाँच, और ये कितना हो गया बहत्तर और पाँच सतहत्तर। ठीक है, इसके अंदर अगर और आप 97 जोड़ोगे तो संख्या काफ़ी बड़ी हो जाएगी, ये 873 बन जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ठीक है, यानी आठ बार में बिल्कुल सही जा रहा है। तो आठ बार में कहाँ तक गया, आप देखोगे आठ बार में गया सेवन सेवन सिक्स तक। शेष फल कितना बच रहा है, ग्यारह में से छः जाएगा पाँच, तेरह में से सात चला जाएगा तो छः, और ये नौ, ये जो पाँच है ये एज it is यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, अब छः पाँच पाँच के अंदर भाग लगाओ आप <clears throat> तो लगभग लगभग छः बार में जा रहा है। ठीक है, छः बार में जा रहा है, यानी छः सौ में से आप अठारह घटा लो, छः सौ में से अठारह जब आप घटाओगे तो आपको कितना मिल जाएगा, फाइव एट्टी टू मिल जाएगा। ठीक है, बाकी इसके अंदर नाइन्टी सेवन जोड़ोगे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो छः बार में चला गया ये फाइव एट्टी टू तक। देखते हैं शेषफल कितना मिल रहा है, यहाँ पर आ गया तीन, पंद्रह में से आठ चला जाएगा तो कितना आ गया सात। ठीक है, और ये जो नाइन है अब वो यहाँ पर आ जाएगा, और भाग लगाते हैं सात बार, ठीक है, सात बार लगाता है तो सात सौ में से इक्कीस घटा लो। भाई नाइन्टी सेवन इंटू सात कर रहे हो, इसका मतलब सात सौ में से इक्कीस घटा लो। ये सारी कैलकुलेशन है। तो सात सौ में से जब मैं इक्कीस घटाऊँगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा सिक्स, उसके बाद सेवन और फिर नाइन। ठीक है, इसके अंदर और नाइन्टी सेवन जोड़ोगे तो काफ़ी बड़ी संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पे लिख देते हैं सिक्स, सेवन और नाइन। कितनी बार में? ये हुआ मेरा सात बार में। ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो, तेरह में से सात चला जाएगा तो कितना आया सात। अब आगे तो भाग जाने रहा मतलब क्या हुआ कि जब मैंने ये जो बड़ी संख्या मुझे दे रखी है सवाल में, ये जो संख्या दे रखी है, इस संख्या में मैंने सिंताणु का भाग लगाया तो ये शेषफल बच रहा है मेरे पास साठ। अगर मैं ये शेषफल इस संख्या में से घटा लेता हूँ, अगर ये शेषफल मैं इस संख्या में से घटा लेता हूँ तो मुझे एक ऐसी संख्या मिलेगी जो 97 से पूर्णतः विभक्त होगी और एट the and मुझे यही चाहिए, पूर्णतया विभक्त संख्या चाहिए। अभी समीपतम की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, सिर्फ़ इतनी बात कर रहा हूँ कि विभक्त होनी चाहिए। तो अगर मैं इसमें से साठ घटा लूँगा तो अपना आप मुझे वो संख्या मिल जाएगी जो पूरी तरीके से 97 से विभक्त है है ना? तो इसमें से साठ मैं घटाता हूँ तो यहाँ पे मुझे कितना मिलेगा, ये मिलेगा मुझे एट फोर, उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो इसमें से जब आप वन फिफ्टी नाइन में से फोर्टी नाइन तो चला गया, पीछे सौ बचा और पीछे फिर फाइन नाइन्टी नाइन हो जाएगा, क्योंकि आप साठ घटा रहे हो, फिफ्टी नाइन तो ऊपर वाला चला गया और पीछे से एक घटा लोगे तो नाइन्टी नाइन बचेगा। यानी ये वह संख्या है, ठीक है, जिसका, जिसके अंदर 97 का भाग जाता है। लेकिन सवाल कह रहा है कि आपको इसके नजदीकतम आंसर बताना है, इसके नजदीकतम। तो अगर इसके अंदर भाग जाता है 97 का, तो अगर मैं इसके अंदर 97 जोड़ भी दूँ तो भी मुझे एक ऐसी संख्या मिलेगी जो 97 से पूर्णतया विभक्त होगी। तो देखते हैं क्या मिलता है। नौ और सात कितना हो गया सोलह, यहाँ पर आ गया एक, दस और नौ कितने हो गए उन्नीस, यहाँ पर आ गया एक, ये हो गया चार, ये हो गया आठ। ठीक है, चलो ये चीज मिल गई। अब दो संख्याएँ मुझे मिली, एक तो ये है और एक ये है, दोनों की दोनों इसके आसपास है, ठीक है, और दोनों की दोनों पूर्णतया विभक्त। अब इसको तो भूल जाओ, ठीक है, मुझे तो पूर्णतया विभक्त से मतलब है, या तो हमारा आंसर ये है या हमारा आंसर ये है। अब दोनों में से भी कौन सा आंसर होगा जो समीपतम है, जो ज्यादा नजदीक है। अब इसके ज्यादा नजदीक कौन है, तो इन दोनों का अंतर लो और एक बार इन दोनों का अंतर लो, जिसका अंतर छोटा वो हमारा आंसर, क्योंकि ज्यादा नजदीक फिर वही होगा। तो आप देख सकते हो इन दोनों का अंतर छोटा आ रहा है, इसका मतलब ऑप्शन ये जो नीचे वाला है ना, नीचे वाला, ये हमारा करेक्ट आंसर है, ये वाला हमारा करेक्ट आंसर नहीं है। ये हमें निकालना जरूर पड़ सकता है, क्योंकि ये नहीं निकालोगे तो फिर ये भी नहीं आ पाएगा। आई बात समझ में? तो ये इसका बेसिक था, पूरी कोशिश की है बेसिक से समझाने की। अगर आप चाहते हो सर ऐसे और सवाल करवाओ तो आप शुरुआत से एक नंबर पार्ट से देखते देखता हो, बीच बीच में ऐसे सवाल काफी बार आए हैं और हमने सॉल्व किए उनको। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये कह रहा है कि 36,920 के अंदर छोटी से छोटी संख्या क्या जोड़े ताकि योगफल एक से पूर्णतया विभक्त हो जाए। तो एक से पूर्णतया विभक्त होने के लिए देख लेते हैं एक बार भाग लगा के क्या हो रहा है, क्या शेषफल बच रहा है उसको देख लेते हैं। ठीक है, तो जब मैंने भाग लगाया एक बार में तो जा नहीं रहा है, तो दो बार में देख लेते हैं। One thirty seven into two करते हैं, देखो कितना मिल रहा है, सात दूनी चौदह, यहाँ पर आ गया एक, तीन दूनी छः और एक सात, और ये आ गया दो, टू सेवेंटी।
फोर आ रहा है, ठीक है, दो बार में। यहाँ पर आ गया पाँच और सोलह में से सात चला जाएगा, कितना आ गया नौ, ये इधर लेके आ जाओ दो, ठीक है। और आगे देखते हैं कितनी बार में जा रहा है। आ, आ, देखो यहाँ पे हम वन थर्टी सेवन इंटू कर लेते हैं सात, सात इंटू सात फोर्टी नाइन, यहाँ पर आ गया फोर, सात इंटू तीन इक्कीस और चार पच्चीस, यहाँ पर आ गया दो, सात और दो कितने हो गए नौ, नाइन फिफ्टी नाइन ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब छः बार में चला जाएगा, ठीक है, छः बार में तो चला ही जाएगा फिर। तो इसमें से वन थर्टी सेवन वापस माइनस कर दो, अपना आप छः बार वाली संख्या आ जाएगी दो दो और ये कितना हो जाएगा आठ, आठ सौ बाईस, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा जीरो, यहाँ पर आ जाएगा तीन, यहाँ पर आ जाएगा एक, और ये जो है जीरो जो है ये भी इस तरफ नीचे आ जाएगा। अब तेरह सौ के अंदर भाग लगाते हैं, ठीक है, वन थर्टी सेवन का, तो वन थर्टी सेवन का देख लेते हैं <clears throat> भाग अगर मैं लगाता हूँ तो दस बार में तो नहीं बैठ रहा है, नौ बार में ही होगा फिर तो, नौ बार में तो डेफिनेटली होगा। तो नौ इंटू सात तिरसठ, यहाँ पर आ गया छः, नौ इंटू तीन सत्ताईस और तीन छः कितना, सत्ताईस और छः कितने हो गए तैंतीस, और नौ और तीन कितने हो गए बारह, यानी बारह सौ तैंतीस। यहाँ पे लिख देते हैं बारह सौ तैंतीस कितनी बार में आया ये, ये आया नौ बार में। घटा लेते हैं अगर यहाँ पर तो कितना मिलेगा, देखो यहाँ पर आ जाएगा सात, ठीक है, और उसके बाद दस में से तीन चला गया सात, नौ में से तीन चला जाएगा तो आ गया छः, सिक्सटी सेवन मिल रहा है, ठीक है, कितना मिल रहा है सिक्सटी सेवन, शेष पर कितना मिल रहा है सिक्सटी सेवन। इसका मतलब यह है कि जब मैंने इस संख्या के अंदर इसका भाग लगाया तो ये शेषफल मिल रहा है, तो अगर ये शेषफल मैं इसमें से घटा लूं तो एक ऐसी संख्या मुझे मिलेगी जो इससे पूर्णतः विभक्त है। लेकिन सवाल तो कह रहा है कि आप इसमें क्या जोड़ो ताकि जो संख्या मिले वो विभक्त हो जाए। अगर आप घटाओगे तो इससे तो छोटी संख्या मिल जाएगी, लेकिन सवाल तो जोड़ने की बात कर रहा है, मतलब हमारा जो भी आंसर है इससे तो बड़ा ही होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि एक बार आप 67 घटा लो तो वो संख्या मिलेगी वो संख्या मिलेगी जो पूर्णतः विभक्त है, उसके अंदर फिर हम वापस से एक सौ सैंतीस को जोड़ लेंगे। तो जैसे ही आप एक सौ सैंतीस को जोड़ोगे आपको एक ऐसी संख्या मिलेगी जो इससे बड़ी भी होगी और आपको अपना पता चल जाएगा कि आप इसके अंदर क्या संख्या जोड़ना चाहते हो, ठीक है, और क्या संख्या मिलेगी वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। क्या कह रहा हूं मैं, देखो thirty six nine two zero में से अगर आप सिक्सटी सेवन को माइनस करते हो तो वह संख्या मिलेगी जो इससे छोटी होगी लेकिन पूर्णतः विभक्त जरूर होगी, लेकिन मुझे छोटी नहीं मुझे बड़ी चाहिए, तो ये संख्या तो पूर्णतः विभक्त है, इसके अंदर एक सौ सैंतीस जोड़ भी लोगे तो भी संख्या पूर्णतः विभक्त होगी। तो यहां से वह संख्या आपको मिल जाएगी जो पूर्णतः विभक्त है और इससे बड़ी है। लेकिन आपको पूछा है कि जोड़ा क्या आपने, तो इसका जो रिजल्टेंट आएगा वो आपने जोड़ा है, ठीक है, तो कितना आएगा सेवेंटी आएगा। वन थर्टी सेवन में से सिक्सटी सेवन को आप जब माइनस करोगे कितना आ जाएगा सेवेंटी आ जाएगा। यानी इसके अंदर जब आप जैसे सत्तर जोड़ते हो अपने आप इसका भाग चला जाएगा। आई बात समझ में? तो सेवेंटी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। थोड़ा सा सवाल को एनालाइज करने की जरूरत है, थोड़ा सा दिमाग चलाने की जरूरत है, बाकी बहुत ही सिंपल सवाल है, ठीक है, बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल आराम आराम से करा रहा हूँ। एग्जाम में यही सवाल जब आप करते हो तो आपको ये सवाल दस या पंद्रह सेकंड के अंदर अंदर करना और बिल्कुल आप कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं, प्रैक्टिस की जरूरत है बस ज़्यादा से ज़्यादा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल देखो फिर से इसी प्रकार का एक और सवाल है। अब ये कह रहा है कि इसमें से छोटी से छोटी संख्या क्या घटाई जाए कि शेष संख्या 287 से पूर्णतया विभक्त हो जाए। देखते हैं एक बार 287 का भाग लगा के, ठीक है, four three four zero eight one भाग लगा के देखते हैं भाग कहाँ तक जा रहा है कहाँ तक नहीं जा रहा है, एक बार वो देख लेते हैं। तो एक बार में तो जा ही रहा है, दो बार में जा सकता है क्या? दो बार में 600 में से छह सौ में से आप घटा लोगे कितना, छब्बीस घटा लोगे, बड़ा हो जाएगा। एक बार में देखते हैं तो टू एट्टी सेवन करता है, ठीक है। चौदह में से सात चला जाएगा सात, बारह में से आठ चला जाएगा चार, और तीन में से दो चला जाएगा तो कितना आ गया एक, ठीक है। इसके अंदर भाग जा नहीं रहा है तो ये जीरो आ जाएगा नीचे, यहाँ पे लेके आ जाओ जीरो। और भाग लगाते हैं टू एट्टी सेवन में, ठीक है। तो पांच बार में देखते हैं एक बार क्या होता है, पांच बार में तो सातों पंजे पैंतीस, यहाँ पर आ गया तीन चालीस और तीन तैंतालीस, यहाँ पर आ गया चार और दस, और ये कितना हो गया चौदह, बिल्कुल चौदह सौ पैंतीस मिल रहा है। कितनी बार में? पांच बार में, ठीक है। शेषफल कितना आया पैंतीस, ये एट आ जाएगा नीचे, देख सकते हो एक बार में और जा रहा है टू एट्टी सेवन, यहाँ पे लिख रहा हूँ आगे का हिसाब किताब, ये एक पंद्रह में से आठ चला जाएगा सात आ गया, और ये जो एक है ये भी इस तरफ आ जाएगा, ठीक है। अब टू एट्टी सेवन का भाग अगर उसमें लगाते हैं तो तीन बार में नौ सौ में से घटाओगे तो बड़ा ज़्यादा हो जाएगा, दो बार में ही देखते हैं फिर तो, है ना, दो बार के अंदर देख लेते हैं। तो two eighty seven into two कर लो, कितना आएगा यहाँ पर सोलह और एक सत्रह, यहाँ पर आ गया एक और ये हो गया पाँच, ये आ गया फाइव सेवेंटी फोर। कितनी बार में? ये कितनी बार में? दो बार में, ठीक है। शेषफल देख लेते हैं। आ, देखो यहाँ पे ग्यारह में से चार चला जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा सात, दस में से सात चला जाएगा आ जाएगा मेरे पास तीन, और छः में से पाँच चला जाएगा आ जाएगा मेरे पास एक। तो कितना मिला मुझे वन थर्टी सेवन, कितना मिला वन थर्टी सेवन। यानी जब मैंने इसके अंदर इस संख्या का भाग लगाया तो शेषफल मुझे वन थर्टी सेवन मिल रहा है। अगर ये वन थर्टी सेवन में इस संख्या में से घटा लेता हूँ तो अपना आप वो संख्या मिलेगी जिसमें भाग पूरा पूरा चला जाएगा। यानी एट the and इस सवाल में आपको इनडायरेक्टली यही पूछा है कि इसके अंदर इसका भाग देने पर शेषफल क्या आ रहा है, तो हमारा आंसर क्या हो गया वन थर्टी सेवन। क्लियर? तो एक ही टाइप के तीन चार सवाल अब हमने कर लिए हैं और अब ये टाइप आपके अच्छे तरीके से क्लियर हो जाने चाहिए, क्या कर रहा हूँ वो भी अब आपके दिमाग में अच्छे तरीके से बैठ जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल आ गया देखो इस प्रकार का, अब तो डेफिनेटली क्लियर हो, हो ही जाना चाहिए जो भी कॉन्सेप्ट है। ये कह रहा है कि छह अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जो 67 से पूर्णतः विभक्त है। सबसे पहले छह अंकों की सबसे छोटी संख्या है कौन सी वो तो देखें। तो छह अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है? एक लाख होती है। इससे छोटे की तरफ अगर आप जाते हो तो फिर वो फाइव डिजिट नंबर बन जाएगा, लेकिन आपको सिक्स डिजिट नंबर चाहिए, तो सबसे छोटी संख्या तो ये है। अब 67 से डिविजिबल है या नहीं है वो भी बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है, अब वो देखेंगे। तो सबसे छोटी संख्या तो लिख दी, अब मैं इसके अंदर एक बार देखता हूं भाग लगा के 67 का और देखते हैं क्या हो रहा है, ये 67 से डिविजिबल है या नहीं है, अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, वो सब पता करते हैं। तो देखो एक बार में भाग चला गया 67, शेष फल आ गया तैंतीस, ये आ जाएगा ज़ीरो यहाँ पे। इसके अंदर आप भाग लगाओ, देखो पाँच बार के अंदर भाग लगाओगे तो ज़्यादा हो जाएगा, चार बार के अंदर लगाते हैं। तो 240 और यहाँ पे कितना हो जाएगा चार बार में अट्ठाईस, ये कितना आ जाएगा आठ छः और दो, ठीक है? ये आ जाएगा दो और तेरह में से छः चला जाएगा, कितना आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा सात, ठीक है? और ये जो है अच्छा एक बार और जा सकता था, सेवन टू टू अगर हमारा एल आ रहा है तो पॉसिबिलिटी तो है एक बार और जाने की, चार की जगह पाँच बार में देख लेते हैं यहाँ पे, है ना? चार की जगह पाँच बार ट्राई करें एक बार तो पाँच बार में यहाँ पर मुझे मिल जाएगा कितना, पाँच बार में तीन सौ तो यही हो गया, और सात इंटू पाँच पैंतीस बड़ा हो रहा है, पाँच बार में तो नहीं हुआ, पाँच बार में नहीं हुआ, इसका मतलब मैंने शायद घटाया गलत था पिछली बार, कोई बात नहीं, चार से कर लेता। तो चार से किया तो दो सौ चालीस और ये अट्ठाईस जोड़ लोगे कितना आ जाएगा, आठ छः और दो, यहाँ पर मैंने शायद घटाया गलत था, तो दस में से दो आठ चला जाएगा तो ये आ जाएगा दो, उसके बाद बारह में से छः चला जाएगा तो कितना आ जाएगा छः, सिक्सटी टू आएगा, ठीक है, पिछली बार शायद मैंने घटाया गलत, कोई बात नहीं। उसके बाद अब क्या होगा, ये जो ज़ीरो है ये भी यहाँ पे आ जाएगा, फिर से डिवाइड लगाओ, देखो कहाँ तक जा रहा है, तो दस बार में तो बड़ा हो जाएगा, नौ बार में बिल्कुल पूरा पूरा जा रहा है, ठीक है, नौ बार में जा रहा है तो नौ से गुणा कर लो, नौ सत्ते तिरसठ, यहाँ पे आ गया छः चौपन, नौ छिंग चौपन और ये कितना हो गया सात, छः सौ तीन, शेष फल कितना आ रहा है सत्रह, ये ज़ीरो जो है ये भी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर और लगाओ तो दो बार में जा रहा है, दो बार में कहाँ तक जा रहा है, ये जा रहा है आपके पास, इसको दो से गुणा कर लो 120 और चौदह एक सौ चौंतीस तक जा रहा है, ठीक है, एक सौ चौंतीस तक जा रहा है। शेष फल कितना आ रहा है तो वो मैं इस तरफ लिखता हूँ, शेष फल आ रहा है मेरे पास छत्तीस, ठीक है, शेष फल कितना आ रहा है छत्तीस आ रहा है। अब मतलब ये हुआ कि जब आप एक लाख के अंदर 67 का भाग लगाते हो तो 36 शेष फल आ रहा है, मतलब अगर आप 36 इसमें से घटा लेते हो तो आपको वह संख्या मिलेगी जो पूर्णतया विभक्त होगी सड़सठ से। इसका मतलब इस संख्या में से मुझे सैंतीस को घटाने की जरूरत है, ठीक है, सैंतीस को घटाने की जरूरत है तो वह संख्या मिलेगी जो सड़सठ से पूरी तरीके से विभक्त है। लेकिन जब आप सड़सठ इसमें से घटाओगे तो होगा क्या कि वह संख्या पांच डिजिट की, पांच अंकों की संख्या बन जाएगी, पांच डिजिट की संख्या बन जाएगी, लेकिन आपको तो छह डिजिट की चाहिए। इसका मतलब आप इसके अंदर फिर से 67 को ऐड कर लो, क्योंकि ये जो संख्या घटाने पर मिलेगी वो पूर्णतः डिविजिबल है, तो सड़सठ जोड़ लोगे तो भी संख्या एक ऐसी मिलेगी जो डिविजिबल होगी पूरी तरीके से। और सड़सठ जोड़ने पर होगा क्या कि ऑल ओवर जो ये पूरा सॉल्व करने पर मिलेगा वो अपने आप छह अंकों का भी हो जाएगा, इससे बड़ा भी हो जाएगा और विभक्त भी हो जाएगा। तो इसको और इसको देखोगे प्लस का थर्टी मिलेगा, प्लस का थर्टी इसमें जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक लाख और पीछे ये तीस, ठीक है। तो ये होगा हमारा करेक्ट आंसर। आई बात समझ में? तो अब अच्छी तरीके से क्लियर हो जाना चाहिए, अच्छी तरीके से एनालाइज कर करके सवाल मैंने आपको करवा दिया है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
ये सवाल है, इसका मैं बेसिक नहीं बताऊँगा, डायरेक्ट कैसे करना है वो बताऊँगा। बेसिक मैंने पार्ट ए के अंदर पूरा डिटेल में बता रखा है कि जब आप किसी संख्या को इससे भाग लगाते हो तो ये शेषफल बचेगा, तो उसी संख्या को इससे भाग लगाओगे तो शेषफल क्या बचेगा। तो चेक करो क्या इसके अंदर इसका भाग पूरा पूरा जाता है क्या? बिल्कुल जाता है। आप इसके अंदर भाग लगा के देख सकते हो, भाग पूरा पूरा जाता है। तो अगर भाग जाता है तो आप 48 के अंदर डायरेक्टली इसी का भाग लगा लो, तो जो मिलेगा भाई आपका शेषफल है। तो एक बार में भाग चला गया, शेषफल कितना मिल रहा है आपको? शेषफल मिल रहा है उन्नीस। भाई फोर्टी एट के अंदर इसका भाग लगाओगे, शेषफल आपको कितना मिल गया? उन्नीस मिल गया। यही आपका क्या है आंसर। अब ये क्या किया, क्यों किया, तो ये आपको पार्ट ए आपको पूरा पूरा देखना पड़ेगा, ठीक है। तो वो जरूर देख लें, और आपने देखा ही होगा, मुझे आप पर पूरा भरोसा है और आपने अच्छी तरीके से सवालों को सॉल्व किया है मेरे साथ साथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल ये कह रहा है कि किसी संख्या को 11 से गुणा करने पर वह 180 से उतनी अधिक हो जाती है जितनी वह आरंभ में 180 से कम थी, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। मान लिया वह संख्या y है, ठीक है, मान लिया वह संख्या y है। तो ये कह रहा है कि किसी संख्या को 11 से गुणा करने पर, इस संख्या को 11 से गुणा कर दिया मैंने, तो वह संख्या 180 से उतनी ही अधिक हो जाती है। ये जो संख्या है वो 180 से अधिक हो गई। कितनी अधिक हो गई? मान लिया x अधिक हो गई, जितनी वह आरंभ में 180 से कम थी। जितनी वह आरंभ में, आरंभ में कितनी थी? 180 से जितना कम थी उतना ही जितना पहले यहाँ पर आपने बढ़ाया, तो जो गैप है ना उसको मैंने x मान लिया। अब इन दोनों को सॉल्व कर लो और भाई निकाल लो, इन दोनों समीकरणों को जोड़ लो, ये कट जाएगा 180 और 180 कितना हो जाएगा 360, और ये 11 और 1 कितना हो गया 12 भाई। तो 12 भाई अगर 360 है तो फिर भाई कितना हो जाएगा 360 बटा बारह यानी 30, ठीक है, यानी वह संख्या कितनी है 30 है। 30 हमारा करेक्ट आंसर। जैसे जैसे सवाल कह रहा है वैसे वैसे लैंग्वेज को समीकरण की फॉर्म में बदल लो और उसको सॉल्व कर लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल ये कह रहा है कि एक संख्या को 4 से भाग देने पर भागफल तथा शेषफल का योग 8 आता है। एक संख्या है, उसको अगर आपने 4 से भाग दिया तो जो भागफल है और जो नीचे यहाँ पर शेषफल मिल रहा है, जैसे मान लिया भागफल है मेरा P, ठीक है, और शेषफल को मान लिया मैंने Q, तो इन दोनों का जो योग है वो 8 है, यानी P plus Q is equal to eight है, और उनके वर्गों का योग 34 है। वर्गों का योग यानी P square plus Q square is equal to thirty four है। तो वह संख्या क्या है, ये संख्या आपको ज्ञात करनी है। पहले इन दोनों को सॉल्व करो, P और Q क्या है वो पता कर लो और फिर अपना आपको संख्या मिल जाएगी। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल अगर ट्राई करें तो 5 और 3 रखें, 5 का स्क्वायर होता है 25, 3 का स्क्वायर होता है 9, 25 और 9 बिल्कुल आपको अच्छी तरीके से 34 में मिल रहा है। तो 5 और 3 हमारा ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आप रख लो 3 यहाँ पे रख लो आप तीन और यहाँ पे आप रख लो पाँच, क्योंकि पाँच को आप यहाँ पे नहीं रख सकते क्योंकि शेषफल चार से तो छोटा ही होना चाहिए। आप जिससे पाग लगा रहे हो ना उससे तो छोटा ही होना चाहिए। अब इन दोनों का गुणा करो, पाँच इंटू चार बीस और तीन कितने हो गए तेईस, यानी वह संख्या कौन सी है? तेईस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल ये कह रहा है कि तीन संख्याओं का अनुपात आपको दे दिया इसने, साथ ही साथ ये कह रहा है कि उनके वर्गों का जो योग है वो एक सौ सत्ताईस है। तो वह संख्या क्या है ये आपको ज्ञात करना है। देखो तो दो एक्स, तीन एक्स और चार एक्स मान लिया ये मेरी संख्या है। अगर इनका वर्ग कर लूं तो कितना हो जाएगा? चार एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स स्क्वायर प्लस सोलह एक्स स्क्वायर। तो ये चार और सोलह कितने हो गए? बीस, बीस और नौ कितने हो गए? उनतीस। तो उनतीस एक्स स्क्वायर बराबर है मेरे पास वन वन सिक्स। ये जो ट्वेंटी नाइन इस तरफ भाग लगाऊंगा तो यहाँ से मुझे कितना मिलेगा? एक्स स्क्वायर बराबर चार मिल जाएगा। अगर एक्स स्क्वायर चार मिल रहा है इसका मतलब एक्स कितना मिल गया? दो मिल गया। अगर एक्स दो मिल गया तो यहाँ पर रख दो, ये कितना हो गया? चार, ये हो गया छः, ये हो गया आठ। तो चार, छः और आठ ये क्या है? हमारी संख्या है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थर्ड लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस चैप्टर का, ये कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है। ठीक है, ऐसे सवाल हमने पार्ट ए के शुरुआती जो पार्ट आए थे ना, शुरुआती जो शुरुआती जो सवाल थे वहां पर हमने ऐसे खूब सारे सवाल किए हैं। यहाँ पर ये जो सेवन वन नाइन लिखा है इसको मैं ए लिख रहा हूँ और ये जो वन एट्टी सेवन लिखा है इसको मैं बी लिख रहा हूँ। बार बार इतनी बड़ी बड़ी संख्या लिखूँ, इससे अच्छा डायरेक्ट लिख रहा हूँ। तो ये ए माइनस बी का whole square plus A plus B का होल स्क्वायर बन गया और नीचे आप देखोगे ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर बन गया। इस फॉर्मूले को ओपन करें तो A square minus two A B plus B square और इस फॉर्मूले को ओपन करें तो ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर और बट्टा में क्या आएगा? बट्टा में आ जाएगा A square plus B square. देखो ये कट गया, ए स्क्वायर और A square two A square, B square और B square two B square. दो अगर कॉमन ले लोगे तो अंदर क्या बचेगा? A square plus B square. तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर और नीचे भी ए स्क्वायर बी स्क्वायर कट गया तो फाइनली बचा क्या मेरे पास? केवल और केवल टू बचा। आई बात समझ में? तो टू होगा हमारा करेक्ट आंसर इस सवाल में। आगे बढ़ते हैं सेकंड लास्ट सवाल की और फटाफट से देखो अगला सवाल भी कुछ इसी प्रकार का है, कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है। इसको मान लो ए, इसको मान लो बी, तो बन रहा क्या है? ए क्यूब माइनस का बी क्यूब और डिवाइड में A square plus B square plus A B. इसका फॉर्मूला क्या होता है? A minus B A square plus A B plus B square होता है। और नीचे आप देख सकते हो ये है, इसका ये कट गया, तो हमारा आंसर क्या होगा? ए माइनस बी। तो आप क्या कर लो, 824 में से 395 को माइनस कर लो और हमारा आंसर निकाल लो। तो 14 में से 5 चला जाएगा, कितना आएगा? 9। 11 में से 9 चला जाएगा, कितना आएगा? 2। ठीक है, और 7 में से 3 घटा लो, कितना आ जाएगा? 4। तो चार सौ उनतीस क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं लास्ट सवाल की और फाइनली इस चैप्टर के लास्ट सवाल की ओर हम आ चुके हैं। इसको भी देख लो, बहुत इजी सवाल है, शुरुआत में ही हमने कर लिए थे अगेन ऐसे सवाल। तो ये देखो ए क्यूब ये देखो बी क्यूब और बट्टा में क्या है ये? ये देखो ए स्क्वायर माइनस का ए बी प्लस का बी स्क्वायर इसको खोलो। ये फॉर्मूला क्या होता है? ए प्लस बी और A square minus A B plus B square होता है। इससे देखो आप ये कट गया। तो हमारा आंसर क्या होगा? ए प्लस बी यानी इन दोनों संख्याओं को जोड़ लो आप। नाइन वन सेवन के अंदर टू एट्टी थ्री को जोड़ लो, आंसर आ जाएगा। सात और तीन दस, यहाँ पर आ गया एक, ये दस, यहाँ पर आ गया और ये हो गया बारह सौ। ठीक है? तो हमारा आंसर क्या होगा इस सवाल में? बारह सौ। आई बात समझ में? तो इसी प्रकार से पूरा चैप्टर ही समाप्त होता है। एक एक सवाल मैंने आपको करा दिया एंड I I hope अच्छी तरीके से आपको सारे सवाल समझ में आ चुके हैं। अगर समझ में आए हैं तो कमेंट के अंदर ज़रूर लिख के बताना कि कैसा लगा। साथ ही साथ हिंदी वाला पार्ट अब आपने कर लिया, अब आप तुरंत जाइए इंग्लिश वाले पार्ट की तरफ़। इंग्लिश में भी जो नंबर सिस्टम मैंने करवाया है वो पूरा पूरा देख लीजिए, एक एक सवाल वहाँ से कर लीजिए। तो कुछ और वैरायटी भी आपको देखने को मिल जाएगी और काफ़ी प्रैक्टिस भी आपकी हो जाएगी। तो इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलेंगे नए चैप्टर के साथ जल्दी। Thank you.
Please like, share, subscribe digital Taiyari.